Hello everyone, welcome to GK by Jyoti ma'am. Friends, आज की यह जो वीडियो है आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल रहने वाली है। आज की इस वीडियो में हम हरियाणा की जो पॉलिटी है उसको स्टार्ट करेंगे और हम हरियाणा की पॉलिटी को छः से सात वीडियो में ही कवर कर लेंगे, ठीक है। तो जो आज की है हमारी वीडियो, आज की इस वीडियो में आपको मैं जो बेसिक बातें बनती है हमारी हरियाणा की राज्य व्यवस्था से रिलेटेड उसको बताऊंगी। तो जो हमारी वीडियो है इसको स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे बस एक रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में जो बेल आइकन होता है उसको प्रेस जरूर कीजिएगा, ताकि आने वाली हर एक न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास बिल्कुल टाइम से मिल सके। और अगर आप किसी स्टडी ग्रुप से जुड़े हुए हैं, जैसे कि व्हाट्सएप पर या फिर टेलीग्राम पर या फेसबुक पेज पर, अगर आप किसी भी ग्रुप से जुड़े हुए हैं तो वहाँ पर इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा, ताकि अदर जो आपके फ्रेंड है वो भी इस वीडियो से क्या है बेनिफिट उठा सके। तो चलिए हमारी जो वीडियो है उसको स्टार्ट करते हैं। देखिए, आपको बात ध्यान रखनी है, हम टू फेसेज में इसको पढ़ेंगे। फर्स्ट पढ़ेंगे हम हरियाणा का गठन, जिस समय हमारे हरियाणा का गठन हुआ था उससे रिलेटेड कुछ बातें पढ़ेंगे, और उसके बाद प-, हम पढ़ेंगे हरियाणा के गठन के बाद की जो हमारी राज व्यवस्था है उसको पढ़ेंगे, ठीक है। इसको टू फेसेज में पढ़ेंगे। तो देखिए, सबसे पहले आपको ध्यान रख लेना है, जब हमारे हरियाणा का गठन हुआ तो हमारा हरियाणा कौन सा राज्य बना था? सत्तरवां राज्य बना था। हमारे हरियाणा का गठन हुआ था फर्स्ट नवंबर 1966 को हुआ था और यह सेवनटीन्थ स्टेट बना था हमारा, ठीक है, इंडिया का। स-, जब हमारा सोल, सो, सत्तरवां राज्य बना था हरियाणा, तो आपको यह ध्यान रख लेना है जो हमारा सोलहवां राज्य था वो नागालैंड बना था और जो हमारा अठारहवां राज्य था वो हमारा हिमाचल प्रदेश बना था, ठीक है। देखिए, आपको ना टू जो हमारा एग्जामिनर होता है, एग्जामिनर से दो कदम आगे ही चलना है। जितना एग्जामिनर का दिमाग चलता है उससे अगर आप आगे तक दिमाग दौड़ा पाते हैं तो आपका सिलेक्शन हो जाता है, अदरवाइज हम एक या दो मार्क्स से या फिर कुछ मार्क्स से रह जाते हैं, ठीक है। तो आपको ना ध्यान रख लेना है, हमारा जो सोलहवां राज्य बना था वो नागालैंड बना था और हमारा जो अठारहवां राज्य बना था वो हमारा हिमाचल प्रदेश बना था, ठीक है। जो हमारा हरियाणा है वो कहाँ से अलग हुआ था? देखिए, हम ये ध्यान रख लेते हैं कि जो हमारा हरियाणा है वो पंजाब से अलग हुआ था, लेकिन आपको ये भी ध्यान रख लेना है जो हमारा हरियाणा है वो पूर्वी पंजाब से अलग हुआ था, ठीक है। एक बार HSSC के प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पूछा गया था, पूर्वी पंजाब, उत्तरी पंजाब, पश्चिमी पंजाब या फिर दक्षिणी पंजाब। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा उस टाइम पर? हमारा आंसर हो जाएगा पूर्वी पंजाब से हमारा हरियाणा अलग हुआ है, ठीक है। और जो हमारा हरियाणा अलग हुआ तो वह किसके आधार पर हुआ है? तो आपको पता है जो हमारा हरियाणा है वह भाषा के आधार पर अलग हुआ है पंजाब से, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रख लेना है और इसको टू फेसेज में पढ़ना है हमने। एक हरियाणा का गठन किस डेट को हुआ, कैसे हुआ, क्या क्या हुआ, और एक हम हरियाणा के बाद की जो हमारी राज्य व्यवस्था है उसको पढ़ेंगे, ठीक है। तो अब हम आगे बढ़ते हैं। देखिए, सबसे पहले आपको ध्यान रख लेना है देखिए, सबसे पहले हरियाणा को पंजाब के अधीन कब किया गया था? तो ये किया गया था फरवरी 1858 में किया गया था, ठीक है। पंजाब के अधीन हरियाणा को किए जाने का मुख्य कारण क्या था? जो हमारी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी वो उसका मुख्य कारण था, ठीक है। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से पहले जो हमारा हरियाणा है वो किसका पार्ट हुआ करता था? यूपी का पार्ट हुआ करता था। लेकिन क्या हुआ, जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई उसमें कुछ ऐसे ऐसे कारण बना दिए गए कि जो हमारा हरियाणा है, हरियाणा को यूपी से हटाकर कहाँ पर मिला दिया गया? पंजाब में मिला दिया गया, ठीक है। और ये कब मिलाया गया था? ये मिलाया गया था फरवरी अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी में, ठीक है। इस बात का आपको ध्यान रख लेना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से आपका कवर होता है। देखिए, अब नेक्स्ट आपको ध्यान रख लेना है, जो हमारा हरियाणा है, हरियाणा पर जो अंग्रेजों का अधिकार है वो कब हुआ था? तो वो हुआ था 30 दिसंबर 1803 को। मोस्ट इंपॉर्टेंट डेट है और इस वीडियो में आपको ना डेट ज़्यादा मिलेंगी, तो डेट को आपने ना लिंक करते हुए चलना है। अगर आप डेट को लिंक करते हुए चलोगे या फिर अपने कोई कोई ट्रिक बना लेना, उससे अगर आप याद करोगे तो आपको वो ज़्यादा लंबे टाइम तक याद रहेंगे, ठीक है। तो हरियाणा पर अंग्रेजों का अधिकार हुआ था तीस दिसंबर अठारह सौ तीन को और उस समय क्या हुआ था? सेकंड आंग्ल मराठा युद्ध हुआ था। और यहाँ पर जो आंग्ल शब्द है वो किसके लिए युग प्रयोग किया गया है? अंग्रेजों के लिए प्रयोग किया गया है, ठीक है। इस बात का आपको ध्यान रख लेना है। क्या हुआ था, जो हमारा हरियाणा पर अंग्रेजों का अधिकार हुआ था तो किस संधि के तहत हुआ था? तो यह हुआ था हमारी सुरजी अंजन गांव की संधि के तहत हुआ था। और ये जो हमारी सुरजी अंजन जो गांव है ये कहाँ का गांव है? ये महाराष्ट्र राज्य का गांव है, ये भी आपको ध्यान रख लेना है। और यह संधि किस किस के बीच हुई थी? ये हुई थी मराठों एवं अंग्रेजों के बीच में, ठीक है। और मराठों की साइड से कौन था? तो वो था दौलतराव सिंधिया जी, और अंग्रेजों की साइड से थे जनरल लेक, ठीक है। इस बात का आपको ध्यान रख लेना है। देखिए, अगर आपको ये दो क्वेश्चन बनते हैं यहाँ से आपको दोनों कवर करने हैं। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि हरियाणा पर अंग्रेजों का अधिकार कब हुआ था, तब तो आपको ये बोलना है कि 30 दिसंबर 1803 को हुआ था, ठीक है। लेकिन अगर आपसे पूछ लिया जाए कि पूरे हरियाणा पर, ध्यान रखना है, पूरे हरियाणा के ऊपर अंग्रेजों का अधिकार कब हुआ था, तो वो हुआ था हमारा 1809-10 ईस्वी में, ठीक है। आपको ध्यान रख लेना है। देखिए, हमारा जो हरियाणा है वो किस प्रेसिडेंसी के अंतर्गत आता था? बंगाल प्रेसिडेंसी के अंतर्गत आता था। और इसके जो हमारी बंगाल प्रेसिडेंसी थी इसके टू पार्ट हो चुके थे, एक हमारा बंगाल था और सेकंड जो इसका वो था प्रांत था वो कौन सा था? उत्तर पश्चिमी प्रांत था, ठीक है। और जो यह हमारा उत्तर पश्चिमी प्रांत है यह किस जनपद के अंतर्गत आता था? तो यह हमारे कानपुर जनपद के अंतर्गत आता था। और हरियाणा को 1833 ईस्वी में इसके अधीन कर लिया गया था। जो हमारा हरियाणा था वो बंगाल प्रेसिडेंसी के उत्तर पश्चिमी प्रांत के अंतर्गत कर लिया था। और जो हमारा उत्तर पश्चिमी प्रांत है वो किस जनपद के अंतर्गत आता था? हमारा कानपुर जनपद के अंतर्गत आता था। मैं उम्मीद करती हूँ कि जो हमारी बातें आपके माइंड में सेट होते हुए चल रही होंगी और आपको अच्छे से यहाँ पर कवर होते हुए चल रही होंगी। तो अब हम आगे बढ़ते हैं। देखिए, अब हम आगे बढ़ते हैं।
और आगे है फिर क्या होता है, फरवरी अठारह सौ अट्ठावन में क्या होता है, जो हमारा हरियाणा है, हरियाणा को अंग्रेजों द्वारा पंजाब के अधीन कर दिया जाता है, ठीक है, अठारह सौ अट्ठावन में। 1860 में क्या होता है, जो हमारे लॉर्ड कैनिंग होते हैं प्रथम वॉइसरॉय, इनके द्वारा अंबाला में जनता दरबार लगाया जाता है और यह हरियाणा में प्रथम जनता दरबार था। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, यहाँ से आपको ध्यान रख लेना है कि हरियाणा में प्रथम जनता दरबार कहाँ लगाया गया था, अंबाला में लगाया गया था। किस वर्ष लगाया गया था, 1860 में लगाया गया था। किसके द्वारा लगाया गया था, लॉर्ड कैनिंग के द्वारा लगाया गया था, जो कि प्रथम वॉइसरॉय थे, ठीक है। इस बात का आपको ध्यान रख लेना है। 1860 के बाद आगे कहानी चलती रही चलती रही, फिर क्या होता है, 1907 आता है, ठीक है। और 1907 में क्या होता है, जो हरियाणा है, हरियाणा को पंजाब से अलग किए जाने की सबसे पहले मांग किन्होंने उठाई थी, लाला लाजपत राय व आसफ अली द्वारा ये मांग उठाई गई थी। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कब उठाई गई थी, 1907 में उठाई गई थी, ठीक है। जो हमारे लाला लाजपत राय जी हैं, इनकी जो ससुराल है वो हिसार है, और जो हमारी आसफ अली हैं, इनकी जो ससुराल है वो कालका है, ठीक है। और इन्हें अरुणा आसफ अली भी बोला जाता है, जो हम अरुणा जी है इन्हें अरुणा आसफ अली बोला जाता है, इसलिए बोला जाता है क्योंकि अरुणा तो इनका खुद का नाम हो गया और आसफ अली इनके हस्बैंड का नाम था, तो इसलिए इन्हें अरुणा आसफ अली बोला जाता है, ठीक है। और जो हमारे आसफ अली जी थी, इनकी जो ससुराल थी वो कालका थी, जो कि पंचकुला में आती है। और जो हमारे लाला लाजपत राय जी हैं, इनकी जो ससुराल थी वो कौन सी थी, हमारी हिसार थी, ठीक है। इस बात का आपको ध्यान रख लेना है। और ये भी ध्यान रख लेना है, हरियाणा को पंजाब से अलग करने किए जाने की मांग सबसे पहले किन्होंने उठाई थी, लाला लाजपत राय जी ने और आसफ अली जी ने उठाई थी वर्ष 1907 में, ठीक है। फिर आगे हमारी कहानी चलती रहती है। फिर आगे क्या होता है, आगे क्या होता है, वर्ष 1925-26 में अखिल भारतीय मुस्लिम अधिवेशन होता है दिल्ली में। इसकी अध्यक्षता की थी पीरजादा मोहम्मद हुसैन ने, ठीक है। और ये कहाँ से थे, महम से थे, ठीक है। इसमें मांग उठाई गई थी हरियाणा को पंजाब से अलग करके दिल्ली में मिलाए जाने की सबसे पहले मांग उठाई गई थी। लेकिन देखिए क्या होता है, जो हमारा हरियाणा है कब बना है, 1966 में बना है। तो 1966 से पहले जितनी भी मांग उठेंगी उनका जो रिजल्ट है वो क्या होगा, फेल रहेगा। तो इसका जो रिजल्ट निकला या फिर इसका जो परिणाम निकला इस मांग का, तो ये क्या हुआ, फेल हो गई, ठीक है। इस बात का आपको ध्यान रख लेना है। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं और मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको जो है बातें अच्छे से समझ आ रही होंगी। एक से दो बार इस वीडियो को देखिएगा तो आपको ये जो है बातें समझ आ जाएंगी, ठीक है। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं। फिर क्या होता है, वर्ष 1928 में क्या हुआ, दिल्ली कांग्रेस कमेटी द्वारा दोबारा से हरियाणा को पंजाब से अलग करके दिल्ली में मिलाए जाने की मांग उठाई गई। लेकिन क्या हुआ, इसका जो रिजल्ट है वो भी क्या निकला, फेल हो गया, ठीक है। उसके बाद उन्नीस सौ उनतीस में क्या होता है, आगरा में हुए जाट महासम्मेलन में चौधरी छोटूराम जाट द्वारा हरियाणा को पंजाब से अलग किए जाने की मांग उठाई गई, लेकिन इसका जो रिजल्ट है वो भी क्या हुआ, फेल निकला, ठीक है। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं।
अब क्या होता है, वर्ष 1931 में लंदन में हुए, देखिए जो हमारे राउंड, जो हमारे राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस थी वो कहाँ पर हुई थी हमारी, आपको पता है लंदन में हुई थी, ठीक है। तो जो हमारी सेकंड राउंड टेबल सम्मेलन हुआ था ये कब हुआ था? ये 1931 में हुआ था। लंदन में हुए दूसरे गोलमेज सम्मेलन में भारतीय प्रतिनिधिमंडल के सदस्य कौन थे? जियोफ्री कार्बेट द्वारा इंग्लैंड सरकार के सामने यह मांग उठाई गई थी, ठीक है। और इस मांग का किन्होंने समर्थन किया था? जो हमारे महात्मा गांधी जी है। और आपको ये ध्यान रख लेना है, फर्स्ट सम्मेलन में और थर्ड सम्मेलन में कोई नहीं गया था, लेकिन जो हमारा सेकंड सम्मेलन है इसमें कौन गए थे? महात्मा गांधी जी गए थे। और फर्स्ट सेकंड थर्ड इन तीनों में कौन गए थे? जो हमारे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर है वो इन तीनों गोलमेज सम्मेलन में गए थे। और जो महात्मा गांधी जी है वो किसमें गए थे? सेकंड गोलमेज सम्मेलन में गए थे, ठीक है। जो ये जियोफ्री कार्बेट है इन्होंने मांग उठाई थी, इसका समर्थन किन्होंने किया था? महात्मा गांधी जी ने किया था। लेकिन क्या हुआ, जो इसका रिजल्ट निकला वो भी क्या हुआ, फेल निकला, ठीक है। अब क्या होता है, आपको ध्यान रख लेना है, 9 दिसंबर 1932, देखिए जो भी डेट बताई जाती है आपको वो डेट अच्छे से ध्यान रख लेनी है, जो ईयर बताया जाता है वो ईयर अच्छे से ध्यान रख लेना है, ठीक है। 9 दिसंबर 1932 को क्या होता है, लाला देशबंधु, इनको पता है क्या, इनका असली नाम तो लाला देशबंधु था, लेकिन इनको ना दीनबंधु गुप्ता बोला जाता है। तो आपको देशबंधु मिले या फिर दीनबंधु मिले तो ये इन्हीं के नेम है, ठीक है। तो लाला देशबंधु गुप्ता के द्वारा हरियाणा को पंजाब से अलग करके दिल्ली में मिलाए जाने की मांग उठाई गई, ठीक है। इस बात का आपको ध्यान रख लेना है। और जो हमारे लाला देशबंधु गुप्ता थे, हरियाणा व दिल्ली क्षेत्र में ये क्रांतिकारी थे, ठीक है। और इन इन्होंने क्या था, तेज अखबार के ये संपादक थे। और ये कहाँ से निकाला था, ये जो हमारा तेज अखबार है ये कहाँ से निकाला था इन्होंने, पानीपत से निकाला था। और इसका जो रिजल्ट है वो भी क्या हुआ, फेल निकला, ठीक है। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट जो हमारा नेक्स्ट जो हमारा ईयर्स आता है वो आता है 1937। 1937 में क्या होता है, जो हमारी पंजाब विधानसभा है इसका प्रथम आम चुनाव होता है। और ये किन दो पार्टियों के बीच होता है? फर्स्ट होता है हमारा कांग्रेस पार्टी के बीच में, सेकंड जो हमारी पार्टी होती है वो होती है हमारी यूनियनिस्ट पार्टी। और जो आपको पता होगा जो हमारी यूनियनिस्ट पार्टी है ये किसकी पार्टी थी, ये हमारी चौधरी छोटू राम जी की पार्टी थी, ठीक है, आपको पता होगा। तो जो हमारी कांग्रेस पार्टी थी इसमें इसकी हार हो जाती है और जो हमारी यूनियनिस्ट पार्टी है वो जीत जाती है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, जो हमारा पंजाब का प्रथम प्रधान कौन था, तो वो थे सिकंदर खान हयात, ठीक है। और पंजाब का दूसरा प्रधान कौन था, मलिक खिजार हयात तिवाना थे, ठीक है। इस बात का आपको ध्यान रख लेना है, ये इंपॉर्टेंट है इसलिए यहाँ पर मैंने इंक्लूड किया है, आपको ध्यान रखना है, ठीक है। फिर क्या होता है, देखिए आपको ध्यान रख लेना है, 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस, आपको पता है अभी अभी हमने ये डे मनाया है 15 अगस्त का। तो 15 अगस्त को क्या हुआ था, तो स्वतंत्रता के बाद हरियाणा पंजाब में जो का त्यों रखा गया। जो हमारा हरियाणा है, जैसे ही देखिए जो हमारा इंडिया है, इंडिया को पाकिस्तान से अलग कर दिया जाता है पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, ठीक है। तो जो हमारा हरियाणा है, हरियाणा में कुछ भी बदलाव या फिर कुछ भी चेंजिंग नहीं किए जाते हैं, उसको सेम टू सेम जैसे पहले था सेम टू सेम पंजाब में मिला दिया जाता है, ठीक है। तो ये कब मिला दिया जाता है? पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को। और स्वतंत्र भारत में पंजाब के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? हमारे गोपीचंद भार्गव जी थे, जो कि कहाँ से थे? जो हमारा हरियाणा है, हरियाणा का जो सिरसा जिला है वहाँ से थे, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रख लेना है, गोपीचंद भार्गव जो कि पंजाब के प्रथम सीएम थे, ठीक है। अब देखिए आपको ध्यान रख लेना है, नेक्स्ट डेट है, नेक्स्ट जो हमारा ईयर है वो है 1948 में। क्या होता है, 1948 में सरदार तारा सिंह जी के द्वारा अजीत नामक समाचार पत्र के माध्यम से पंजाबी सूबा नामक शब्द का प्रयोग किया जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है और ये जो क्वेश्चन है HSSC के प्रीवियस ईयर के में पूछा गया है, ठीक है। तो ये पूछा गया है कि पंजाबी सूबा का शब्द का प्रयोग सबसे पहले किन्होंने किया है, तो ये किया है सरदार तारा सिंह जी ने। किस में किया है, तो इनका एक समाचार पत्र था उसमें किया है और उस समाचार पत्र का नाम था अजीत। और किस वर्ष किया है, तो ये किया गया है 1948 में किया गया है, ठीक है। इस बात का आपको ध्यान रख लेना, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं। फिर क्या होता है, एक अक्टूबर 1949 को क्या होता है, हमारा भीमसेन सच्चर के द्वारा क्या किया जाता है, सच्चर फॉर्मूला दिया जाता है। और आपको ये ध्यान रख लेना है, जो ये हमारे भीमसेन सच्चर जी थे, ये कौन थे, तो जो हमारा पंजाब है, पंजाब के जो सेकंड सीएम थे वो कौन थे, हमारे भीमसेन सच्चर जी थे। और फर्स्ट कौन थे, गोपीचंद भार्गव जी थे, जो कि कहाँ से थे, हरियाणा के सिरसा जिले से थे, ठीक है। और ये जो हमारे सच्चर फॉर्मूला है ये सबसे ज़्यादा बदनाम या फिर नापसंद है, ठीक है। और किस क्षेत्र में, हिंदी भाषा वाले क्षेत्र में, ठीक है। जो हमारा सच्चर फॉर्मूला है इसमें क्या किया गया था, जो हमारा पंजाब है इसको दो भाषा वाले क्षेत्रों में बांट दिया गया था। एक में बांट दिया गया था हिंदी भाषा क्षेत्र और सेकंड बांट दिया गया था पंजाबी भाषा क्षेत्र, ठीक है। जो हमारा हिंदी भाषा वाला क्षेत्र था उसमें कौन कौन से जिले आते थे, आपको ध्यान रख लेना। एक आता था हमारा करनाल, अम्बाला, और अम्बाला के कौन कौन से आते थे, नारायणगढ़ आता था और जगाधरी हमारा यमुनानगर में आता है, ठीक है। रोहतक, हिसार, कांगड़ा और गुरुग्राम ये आते थे। ये तो हमारे हिंदी भाषा वाले क्षेत्र में आते थे। बाकी के जो हमारे बच गए वो कहाँ पर आते थे, पंजाबी भाषा क्षेत्र वाले में आते थे, ठीक है। सच्चर फॉर्मूला क्या था, बस आपको ये ध्यान रख लेना है। सच्चर फार्मूला ये था कि ये एक अक्टूबर 1949 को आया था, ठीक है। और ये किसके नाम पर इसका नाम रखा गया है सच्चर, तो जो हमारे पंजाब के सेकंड सीएम है भीमसेन सच्चर जी, उनके नाम पर इसका नाम रखा गया है सच्चर फॉर्मूला। और इसने क्या किया था, जो हमारा पंजाब था, पंजाब को दो भाषा वाले क्षेत्रों में बांट दिया गया था, एक हिंदी भाषा वाला क्षेत्र और सेकंड हमारा पंजाबी भाषा वाला क्षेत्र, ठीक है। और जो हमारा सच्चर फॉर्मूला था ये सबसे ज़्यादा नापसंद किया गया था और सबसे ज़्यादा बदनाम था कहाँ पर, हिंदी भाषा वाले क्षेत्रों में, ठीक है। तो अब हम आगे बढ़ते हैं और उम्मीद करती हूँ जो बातें आपको समझ आ रही होंगी। जो हमारा सच्चर फॉर्मूला था उसके जो वीक पॉइंट थे वो कौन कौन से थे, या फिर जो इसके कम कमज़ोर जो तथ्य थे वो कौन कौन से थे। एक तो था हमारा जो हमारी प्री यूनिवर्सिटी होती है, यानी कि प्री यूनि एक तो होती है हमारी यूनिवर्सिटी, और यूनिवर्सिटी से पहले अगर हम प्री लगा देते हैं तो वो हमारी स्कूली शिक्षा कहलाती है, ठीक है। तो जो हमारी स्कूली शिक्षा थी हिंदी भाषा वाले क्षेत्रों में हिंदी माध्यम में, वह जो हमारा पंजाबी भाषा वाला क्षेत्र है उसमें पंजाबी भाषा पंजाबी माध्यम में सरकारी स्कूलों में शिक्षा करवाई जाएगी। फर्स्ट तो ये इसका वीक पॉइंट था, ठीक है। सेकंड जो हमारा वीक इसका जो वीक पॉइंट था वो था हिंदी भाषा वाले क्षेत्रों में पंजाबी को दूसरी भाषा के रूप में व पंजाबी भाषा वाले क्षेत्रों में हिंदी को दूसरी भाषा के रूप में पढ़ा जाना अनिवार्य कर दिया गया, ठीक है। तो देखिए आपको ध्यान रख लेना है, जो आजकल भी हमारे हरियाणा में क्या है, हम है ना पंजाबी को ना ही तो अच्छे से बोल पाते हैं और ना ही अच्छे से उस लिखी हुई को समझ पाते हैं, ठीक है। तो क्या कर दिया गया, जो हमारा हिंदी, जैसे मान लो ये हमारा, देखो मान लो ये हमारा हिंदी भाषा वाला क्षेत्र है और ये हमारा पंजाबी भाषा वाला क्षेत्र है, ठीक है। जो हमारा हिंदी भाषा वाला क्षेत्र है यहाँ पर तो पंजाबी को कंपलसरी कर दिया गया, ठीक है। जो हमारे हरियाणा वाले हैं या फिर जो हमारे हिंदी भाषा वाला क्षेत्र है वो तो जो है पंजाबी को समझ ही नहीं पाते थे, और वहाँ पर क्या कर दिया गया, इसको कंपलसरी कर दिया गया कि ये तो पढ़नी ही पढ़नी है, ठीक है। हिंदी भी पढ़ो आप, कोई बात नहीं, लेकिन आपको जो है पंजाबी वो पढ़नी ही पढ़नी है, ठीक है। और ये जो हमारा पंजाबी भाषा वाला क्षेत्र है इसमें क्या बोला कि आपको हिंदी पढ़नी ही पढ़नी है, और जो हमारे पंजाब वाले हैं वो हिंदी को लिख भी सकते हैं और अच्छे से बोल भी सकते हैं, उनको तो कोई दिक्कत आने की थी नहीं थी। लेकिन जो हमारे हिंदी भाषा वाले क्षेत्र है उनको दिक्कत आने लगी, और जो हमारा ये जो सच्चर फॉर्मूला था ये क्या रहा था, हमारा फेल रहा था, ठीक है। इसका रिजल्ट भी हमारा फेल रहा था। ये हमारे टू टू वीक पॉइंट थे। फर्स्ट तो ये था कि जो हमारी स्कूली शिक्षा है हिंदी भाषा वाले क्षेत्रों में हिंदी माध्यम में, वह फिर जो हमारा पंजाबी भाषा वाला क्षेत्र है उसमें पंजाबी भाषा में शिक्षा करवाई जाएगी सरकारी स्कूलों में, सिर्फ और सिर्फ सरकारी स्कूलों में, ना कि निजी स्कूलों में, ठीक है। और सेकेंड वीक पॉइंट इसका ये था कि जो हमारी हिंदी भाषा वाले क्षेत्र है वहाँ पर पंजाबी को दूसरी भाषा के रूप में पढ़ा जाना कंपलसरी है, और जो हमारा पंजाबी भाषा वाला क्षेत्र है वहाँ पर हिंदी भाषा को पढ़ा जाना कंपलसरी है, ठीक है। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि जो हमारा सच्चर फॉर्मूला आपको अच्छे से समझ आया होगा। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं। अब देखिए क्या होता है, 29 दिसंबर 1953 को भाषा व संस्कृति के आधार पर भारत के सभी राज्यों का पुनर्गठन करने के लिए फजल अली की अध्यक्षता में फजल अली आयोग का गठन किया गया। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, ये आपका ध्यान रख लेना है। जो हमारा फजल अली आयोग है इसका जो गठन कब किया गया था, ये किया गया था 29 दिसंबर अठारह सौ तिरपन को। और जो हमारा फजल अली आयोग है इसका गठन किया क्यों गया था, तो इसका गठन किया गया था जो हमारी भाषा है या फिर जो हमारी संस्कृति है या फिर जो हमारा कल्चर है उसके आधार पर जो हमारा भारत है, भारत के जितने भी राज्य हैं उन सब का पुनर्गठन करने के लिए, ठीक है। तो इसकी जो अध्यक्षता की थी वो फजल अली ने की थी, तो इसी के इन्हीं के नाम पर इसका इस आयोग का नाम क्या रख दिया गया था, फजल अली आयोग रख दिया गया था, ठीक है। अब देखिए आपको ध्यान रख लेना है, जो हमारा नेक्स्ट ईयर है वो हमारा 1955, ठीक है। 1955 में क्या होता है, जो हमारा फजल अली आयोग है यह हरियाणा में सबसे पहले रोहतक में आता है। और वर्ष 1955 में फजल अली आयोग ने केंद्र सरकार को क्या की थी, अपनी रिपोर्ट सौंपी थी, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रख लेना है कि फजल अली आयोग हरियाणा में सबसे पहले कब आया था, यह आया था वर्ष 1955 में। और कहाँ पर आया था, रोहतक में आया था। और इसने 1955 में अपनी रिपोर्ट किसको सौंप दी थी, केंद्र सरकार को सौंप दी थी, ठीक है। और आपको यह भी समझ आ गया होगा जो हमारा फजल अली आयोग है ये किस लिए इसका गठन किया गया था, ठीक है। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो हमारी डेट है वो आपको ध्यान रख लेनी है, 24 जुलाई 1956। 24 जुलाई 1956 को क्या होता है, सातवें संविधान संशोधन। संशोधन आपको ये पता होगा क्या क्यों किया जाता है, किसी भी संविधान में संशोधन करने के लिए या फिर जो है उसमें कमियां हैं संविधान में या फिर किसी चीज़ में जो कमियां हैं उनको इम्प्रूवमेंट करने के लिए संशोधन किया जाता है, ठीक है। तो सातवें संविधान संशोधन 1956 के तहत समस्त पंजाब में अक्षेत्रीय फार्मूला लागू कर दिया गया, ठीक है। और पंजाब को मुख्यतः दो भाषाओं वालों वाले क्षेत्रों में विभाजित कर दिया गया। फर्स्ट पंजाबी भाषा व सेकंड हिंदी भाषा को बराबर दर्जा दिया जाए, इसलिए इसको दो भाषा वाले क्षेत्रों में विभाजित कर दिया गया, ठीक है। समस्त पंजाब प्रदेश के सभी जिले व इनके क्षेत्रों में छोटे स्तर पर भाषा को तय करेगा, ठीक है। जो हमारा पूरा का पूरा पंजे पंजाब है, जो हमारा हरियाणा प्रदेश है, इसके सभी जिलों में क्षेत्रों में जो हमारा स्तर है इस पर क्या है, भाषा को तय करेगा, ठीक है। और जो नेक्स्ट है, हर क्षेत्र में व्यवस्था को लागू करने के लिए क्षेत्रीय कमेटी का गठन करेगा। और जो हमारी ये क्षेत्रीय कमेटी होती है, ये इसका गठन किसके द्वारा किया जाता है, विधायक के द्वारा इसका गठन किया जाता है, ठीक है। ये आपको ध्यान रख लेना है। अब देखिए मोस्ट इंपोर्टेंट जो है वो आता है, आपको ध्यान रख लेना है। देखिए नेक्स्ट है, वर्ष 1957 में क्या होता है, जो हमारे पंजाब के तीसरे पर सो जो हमारे पंजाब के तीसरे मुख्यमंत्री थे प्रताप सिंह कैरो, ये क्या करते हैं, जो हमारा क्षेत्रीय फार्मूला होता है इसकी शर्तें मानने से इनकार कर देते हैं, ठीक है। और हरियाणा को पंजाब से अलग किए जाने की सबसे तेज मांग इसी सीएम के समय में उठी थी। किसके समय में, प्रताप सिंह कैरो के समय में, ठीक है। इस बात का भी आपको ध्यान रख लेना है। देखिए नेक्स्ट जो है हमारा नेक्स्ट है वर्ष 1960। वर्ष 1960 में क्या होता है, जो हमारे तारा सिंह जी हैं इनके द्वारा पंजाबी सूबे के लिए जन व्यापक आंदोलन शुरू कर दिया जाता है, ठीक है। और नेक्स्ट जो हमारा 1965 है, 1965 में क्या होता है, देखिए सबसे पहले तो आपको ये ध्यान रख लेना है 1965 में क्या हुआ था, हमारा भारत का और पाकिस्तान का युद्ध हुआ था, ठीक है, युद्ध चल रहा था हमारा। और जो हमारे फतेह सिंह हैं, फतेह सिंह के द्वारा पंजाब को हरियाणा से अलग किए जाने की सरकार को क्या बोला था इन्होंने कि मैं अगर या तो आप जो हमारा पंजाब है या फिर जो हमारा हरियाणा है, हरियाणा को पंजाब से अलग कर दीजिए, या फिर मैं क्या करूँगा, आमरण अनशन पर बैठ जाऊँगा, इसकी इन्होंने धमकी दी थी, ठीक है। लेकिन क्या होता है, देखिए जो हमारी सरकार है, सरकार का ध्यान किस साइड था, भारत और पाकिस्तान के बीच में जो युद्ध चल रहा था, जो सरकार है उसका ध्यान उस साइड था। तो क्या होता है, जो इनकी धमकी थी, इनकी इस धमकी की साइड जो हमारी सरकार है इनका कोई ध्यान नहीं जाता है। तो ये क्या करते हैं, युद्ध की समाप्ति होने के बाद फतेह सिंह द्वारा दोबारा आमरण अनशन की धमकी दी जाती है और स्वयं को आग के हवाले किए जाने की धमकी दी जाती है, ठीक है। और जैसे ही जो फतेह सिंह थे वो बहुत ही ज़्यादा एज के आदमी थे, जैसे ही जो हमारे हरियाणा के युवा है ये देखते हैं कि एक बहुत ही ज़्यादा एज का इंसान है जो हमारे हरियाणा को आज़ाद करवाने के लिए या फिर हरियाणा को पंजाब से अलग करवाने के लिए अपने आप को आग के हवाले कर रहा है या फिर आमरण अनशन पर बैठ रहा है, तो हम ऐसा क्यों नहीं कर सकते। तो जो हमारी हरियाणा की जनता है उसमें आग भड़क उठती है और वो भी क्या है, हरियाणा को पंजाब से अलग किए जाने की क्या करने लगती है, मांग करने लगती है, ठीक है। इस बात का भी आपको ध्यान रख लेना है। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं। देखिए अब हम है ना 1965 तक पहुंच चुके हैं, अब हम 1966 तक पहुंचने वाले हैं और जब हमारा हरियाणा आज़ाद हो, वो अलग हो जाएगा। तो अब देखिए आपको नेक्स्ट डेट है जो है वो ध्यान रख लेनी है। अब देखिए 1965 में और 1966 में कुछ डेट है वो आपको ज़रूर ध्यान रख लेनी है, ठीक है। देखिए फिर क्या होता है, 23 सितंबर 1965 को क्या होता है, पंजाब पुनर्गठन बिल आता है, ठीक है। और सबसे पहले आपको पता है तीसरी लोकसभा चल रही होती है इस टाइम पे, ठीक है। देखिए जो हमारी फर्स्ट लोकसभा चली थी वो उन्नीस सौ इक्यावन बावन से सत्तावन तक चली थी, सत्तावन से बासठ तक दूसरी चली थी और बासठ से सड़सठ तक हमारी तीसरी चली थी, ठीक है। और जो हमारा पैंसठ है वो किसके अंतर्गत आता है, तीसरी वाली के अंतर्गत आता है, ठीक है। तो इस समय क्या हुआ था, तेईस सितंबर उन्नीस सौ पैंसठ को पंजाब पुनर्गठन बिल हुआ था, ठीक है। और यह जो पुनर्गठन बिल किसके द्वारा किया जाता है, गृह मंत्रालय के द्वारा किया जाता है। तो उस समय गृह मंत्री कौन थे हमारे, गुलजारी लाल नंदा जी थे। और लोकसभा के अध्यक्ष या फिर जो हमारे स्पीकर थे वो कौन थे, सरदार हुकम चंद जी थे, ठीक है। इस बात का भी आपको ध्यान रख लेना है। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं, फिर आ जाता है मार्च उन्नीस सौ छियासठ। क्या आ जाता है, मार्च उन्नीस सौ छियासठ। मार्च उन्नीस सौ छियासठ में क्या होता है, हरियाणा संघर्ष समिति के अध्यक्ष चौधरी देवीलाल की पंजाब के फतेह सिंह के साथ मुलाकात होती है। और ये फतेह सिंह वही है जो बोल रहा था या तो आप हमारे हरियाणा को पंजाब से अलग कर दो या फिर मैं आमरण अनशन पर बैठ जाऊंगा या फिर मैं खुद को अपने, अपने आप को आग के हवाले कर दूंगा। तो इनकी मुलाकात होती है किन से, चौधरी देवीलाल जी से। और किस समय होती है, मार्च उन्नीस सौ छियासठ में होती है। और ये जो हमारे चौधरी देवीलाल जी थे ये किसके अध्यक्ष थे, तो जो हमारी हरियाणा संघर्ष समिति है इसके अध्यक्ष थे, ठीक है। इस बात का आपको ध्यान रख लेना है। जो हमारी नेक्स्ट डेट है ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रख लेनी है, तेईस अप्रैल उन्नीस सौ छियासठ। देखिए मैं अगेन रिपीट कर रही हूँ, ये डेट आपको जरूर ध्यान रख लेनी है। तेईस अप्रैल उन्नीस सौ छियासठ को क्या होता है, जो हमारे हर, जो तीसरी लोकसभा अध्यक्ष जो हमारे सरदार हुकम चंद सिंह जी थे, इसकी अध्यक्षता में हरियाणा व पंजाब की सीमा का निर्धारण करने के लिए सीमा आयोग का गठन किया जाता है। और जो हमारी सीमा आयोग है इसका ही दूसरा नाम क्या है, जेसी शाह आयोग है। और इसका नाम जेसी शाह क्यों पड़ा, इसके भी मैं आपको रीजन बताती हूँ। तो इसमें देखिए जो सदस्य संख्या थी वो टोटल कितनी थी, तीन थी, ठीक है। फर्स्ट थे हमारे जेसी शाह, इसका इनका पूरा नाम था जयंती लाल छोटे लाल शाह, जो कि गुजरात से थे, ठीक है। सेकंड थे हमारे एस दत्त और थर्ड थे हमारे एम फिलिप। तो जो ये हमारा इस जो हमारी सीमा आयोग है इसका जो सेकंड नाम जेसी शाह आयोग रखा गया था, तो ये किसके नाम पर रखा गया था, ये जयंती लाल छोटे लाल शाह के नाम पर रखा गया था, ठीक है। इस बात का आपको ध्यान रख लेना है और ये डेट भी आपको जरूर ध्यान रख लेनी है। तेईस अप्रैल उन्नीस सौ छियासठ को क्या किया गया था, हरियाणा व पंजाब की सीमा का निर्धारण करने के लिए सीमा आयोग का गठन किया गया था, ठीक है। और इस जो हमारी सीमा आयोग है या फिर जो हमारा जेसी शाह आयोग है, इसमें जो सदस्यों की संख्या कितनी थी, तीन थी। कौन कौन थे, जेसी शाह, एस दत्त या फिर एम फिलिप, ये तीन थे, ठीक है। इस बात का आपको ध्यान रख लेना है। अब देखिए हम आगे बढ़ते हैं। देखिए नेक्स्ट क्या होता है, इकतीस मई उन्नीस सौ छियासठ को, ठीक है, एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ के पास हम पहुंचने वाले हैं, तो आपको ध्यान रख लेना है ये नेक्स्ट डेट है हमारी इकतीस मई उन्नीस सौ छियासठ को क्या होता है, जो हमारी सीमा आयोग है या फिर जो हमारा जेसी शाह आयोग है, ये अब जो अपनी रिपोर्ट है वो केंद्र सरकार को छोड़ देता है, सौंप देता है, ठीक है। लेकिन आपको एक बात ध्यान रख लेनी है, जब ये अपनी रिपोर्ट केंद्र सरकार को सौंपता है तो ये एक डिसीजन नहीं ले पाता है कि इसको जो हमारा चंडीगढ़ है, चंडीगढ़ को हम पंजाब में मिलाएं या फिर हम हरियाणा में मिलाएं, ठीक है। तो इस पे ये है जो वोट नहीं दे पाते हैं, ठीक है, और फैसला भी नहीं ले पाते हैं। तो इसी वजह से जो हमारा चंडीगढ़ है आज क्या हमारा यूटी है, ठीक है, यानी कि यूनियन टेरिटरीज है, यानी कि केंद्र शासित प्रदेश है। किसकी वजह से है, और ये एक स्पेशल व्यक्ति की वजह से जो हमारा चंडीगढ़ है एक यूटी बना हुआ आज, किसकी वजह से, एस दत्त की वजह से। जो हमारे एस दत्त है, इन्होंने ना जो हमारे चंडीगढ़ को हरियाणा में मिलाए जाने के खिलाफ क्या दे दी थी, वोट देती थी, ठीक है। तो इस वजह से जो हमारा चंडीगढ़ आज हरियाणा में नहीं है और ना ही पंजाब में है, तो इसको यूटी का दर्जा दे दिया गया था, ठीक है। और यूटी में कौन शासन करता है आपको पता ही होगा, केंद्र सरकार का वहाँ पर शासन होता है, ना कि राज्य सरकार का, ठीक है। अब देखिए क्या होता है, नेक्स्ट डेट आपको ध्यान रख लेनी है अठारह सितंबर उन्नीस सौ छियासठ। देखिए हम सितंबर तक पहुंच चुके हैं, सितंबर के बाद अक्टूबर, फिर नवंबर, नवंबर में हमारा हरियाणा आज़ाद हो जाएगा, ठीक है। तो 18 सितंबर 1966 को क्या होता है, जो पंजाब पुनर्गठन बिल आया था संसद के दोनों सदनों में पास हो जाता है, ठीक है, और हरियाणा के नए सत्रहवें राज्य के रूप में गठन हो जाता है, ठीक है। कब हो जाता है इसका गठन, पंजाब पुनर्गठन बिल संसद के दोनों सदनों में कब पास होता है और इसमें ये बोला जाता है जो हमारा हरियाणा है, हरियाणा भारत के सत्रहवें राज्य के रूप में इसका गठन किया जाएगा और इसमें कौन कौन से ज़िले शामिल किए जाएंगे। तो जब हमारे हरियाणा का गठन हुआ था उस समय हमारे हरियाणा में टोटल सात ज़िले थे। आपको ये सात ज़िले ध्यान रख लेने हैं। ये थे हमारा करनाल, गुरुग्राम, महेंद्रगढ़, रोहतक, हिसार, ठीक है। ये हमारे पांच हो गए। जींद और अम्बाला ये हमारे दो हो गए, ठीक है। देखिए जो हमारे ये ऊपर मैंने जो पांच लिखे हुए हैं, ये तो जो हमारा सीमा आयोग था इन्होंने अपनी, या फिर जो हमारा जेसी शाह था इन्होंने बोल दिया था कि ये ज़िले इस हरियाणा में होने चाहिए, ठीक है। लेकिन जो ये दो ज़िले हैं जींद और अम्बाला, इनको किया है केंद्र सरकार ने तय किया था, ठीक है। इस बात का आपको ध्यान रख लेना है। और सबसे महत्वपूर्ण अनुच्छेद 21 था और हरियाणा व पंजाब की एक संयुक्त हाई कोर्ट होगी और वो कहाँ पर होगी, हमारे चंडीगढ़ में होगी, ये भी आपको ध्यान रख लेना है। ये किस में बोला गया है, अनुच्छेद 21 में बोला गया है, हरियाणा की और पंजाब की एक साझली जो होती है हाई कोर्ट होगी और वो कहाँ पर होगी, हमारे चंडीगढ़ में होगी, ठीक है। इस बात का आपको ध्यान रख लेना है। और देखिए हम लगे थे, कब से लगे थे हम, देखिए हम लगे थे जब से भी लगे थे तो हम एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ तक पहुंच चुके हैं। तो जैसे ही हम एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ पर पहुंचते हैं तो क्या होता है, जो हमारा हरियाणा है अठारहवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छियासठ के तहत हरियाणा का भारत में सत्रहवें राज्य के रूप में गठन कर दिया जाता है, ठीक है। जब हमारा पंजाब है उसमें भी बाईस ज़िले थे और जो हमारा हरियाणा है इसमें भी एट प्रेजेंट कितने ज़िले हैं, बाईस ज़िले हैं। और जब हमारे हरियाणा का गठन हुआ था उस समय कितने ज़िले थे, सात ज़िले थे। पांच ज़िले जिलों को जो है जेसी शाह आयोग है उसके द्वारा तय कर दिया गया था और दो ज़िले केंद्र सरकार ने खुद डाले थे। कौन कौन से डाले थे, जींद और अम्बाला को डाला था, ठीक है। अब देखिए मैं आपको ना आगे पढ़ाती हूँ। आगे देखिए आपको ध्यान रख लेना है, एट प्रेजेंट हमारे हरियाणा में बाईस ज़िले हैं और जब हमारे हरियाणा का गठन हुआ था उस समय सात ज़िले थे। लेकिन आपको एक बात ध्यान रख लेनी है, जो हमारा पंजाब है, पंजाब में अब बाईस ज़िले नहीं हैं, अब हमारे पंजाब में तेईस ज़िले हो चुके हैं, ठीक है। जो हमारे पंजाब के मुख्यमंत्री हैं अमरिंदर सिंह, शायद यही हैं अमरिंदर सिंह, हाँ यही हैं। अमरिंदर सिंह ने आमेर कोटला नामक जो हमारा जगह है उसको ना तेईसवें ज़िले के रूप में बना दिया गया है, ठीक है। और ये एक स्पेशल जाति है उनके लिए बनाया गया है। इसमें शायद कुछ इक्कीस गांव के करीब गांव आते हैं, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रख लेना है। एट प्रेजेंट जो पंजाब है, पंजाब में बाईस ज़िले नहीं है बल्कि तेईस ज़िले हो चुके हैं, ठीक है। और अगर आपने इसकी पूरी डिटेल जाननी है तो मैंने एक वीडियो बना रखी है हरियाणा के पड़ोसी राज्य, तो उसके कमेंट बॉक्स में मैंने कमेंट करके उस मैसेज को पिन कर रखा है कि किस डेट को आमेर कोटला को बनाया गया है और इसमें टोटल कितने गांव हैं और किन्होंने बनाया है, तो वो सारी मैंने इन्फॉर्मेशन वहाँ पर दे रखी है, आप वो वीडियो देख सकते हैं, ठीक है। अब हम देखिए आगे बढ़ते हैं। पहले जो हमारे अब हमारे जो हमारा हरियाणा है, हरियाणा में टोटल मंडल कितने हैं? छः हैं। लेकिन जब हमारे हरियाणा का गठन हुआ था उसमें मंडल कितने थे? एक थे, ठीक है। और आपने मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ये बताना है, जब हमारे हरियाणा का गठन हुआ उसमें पर जो हमारा एक मंडल था उसका नाम कौन सा था या फिर उस ज़िले का नाम कौन सा था, ठीक है। ये मुझे आपने कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है, ठीक है। जो हमारे मंडल हैं वो पहले चार थे, ठीक है। कितने थे? चार थे। लेकिन दो जो मंडल है वो नए हैं। वो कौन कौन से हैं? एक हमारा करनाल है और एक हमारा फरीदाबाद है। और इसको, इन दोनों को बनाए जाने की घोषणा कब की गई थी? इनको बनाए जाने की घोषणा की गई थी जनवरी 2017 में बनाए गए और 2 फरवरी 2017 को ये बन गए, ठीक है। और ज़िले का जो सर्वोच्च अधिकारी होता है वो कौन होता है? हमारा डीसी होता है, यानी कि डिप्टी कमिश्नर, ठीक है। तो ये इसको हिंदी में बोला जाता है उपायुक्त। और जो हमारा मंडल होता है, जो मंडल का सर्वोच्च अधिकारी होता है वो कौन होता है? हमारा कमिश्नर होता है। इसको हम हिंदी में क्या बोलते हैं? आयुक्त बोलते हैं, ठीक है। और बस आपको बस ये और ध्यान रख लेना है। अब हम मंडल और करते हैं बस, और फिर ये हमारा टॉपिक है कंप्लीट हो जाएगा। देखिए जो हमारा हरियाणा है, हरियाणा में एट प्रेजेंट हमारे कितने मंडल हैं? छः मंडल हैं, ठीक है। जो हमारा करनाल है और जो हमारा फरीदाबाद है ये नए मंडल हैं। पहले हमारे हरियाणा में चार मंडल होते थे, प्लस में दो और ऐड कर दिए गए, एट प्रेजेंट कितने हो गए हैं? छः हो गए हैं, ठीक है। इस बात का आपको ध्यान रख लेना है। देखिए सबसे पहले हमारा हिसार मंडल है। हिसार मंडल में कौन कौन से जिले आते हैं? हिसार आता है, फतेहाबाद, सिरसा और जींद, ये चार इसमें जिले आते हैं, ठीक है। जो हमारा गुरुग्राम है इसमें गुरुग्राम, रेवाड़ी और महेंद्रगढ़, ये तीन जिले आते हैं। जो हमारा रोहतक है, रोहतक में रोहतक, सोनीपत, झज्जर, भिवानी, दादरी, ये पांच जिले आते हैं। और जो हमारा रोहतक है ये हमारे हरियाणा प्रदेश का सबसे बड़ा मंडल है, ठीक है। इस बात का आपको ध्यान रख लेना है। नेक्स्ट जो है हमारा नेक्स्ट है अम्बाला। और अम्बाला में कौन कौन से जिले आते हैं? अम्बाला, पंचकुला, यमुनानगर, कुरुक्षेत्र, ये चार जिले आते हैं। नेक्स्ट हमारा करनाल है। करनाल में करनाल, कैथल और पानीपत आता है, तीन जिले आते हैं। फरीदाबाद है हमारा, फरीदाबाद में फरीदाबाद, पलवल और नूह, ये हमारे तीन जिले आते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये हमारी आज की वीडियो थी। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, अपना प्यार ज़रूर देना, वीडियो को सपोर्ट करना और वीडियो को अपने अदर स्टडी ग्रुप में, जैसे कि टेलीग्राम हो गया, आपका व्हाट्सएप ग्रुप हो गया, फेसबुक पेज हो गया, वहाँ पर शेयर ज़रूर करना और जितना हो उसके अपने फ्रेंड्स को चैनल के बारे में बताना। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना। Thank you, धन्यवाद।